नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल, वनक्कम, गुड इवनिंग। आप देख रहे हैं Abhishek Mishra का शो the Takshashila Vidhi talks. हमारे साथ आज बहुत इम्पोर्टेंट व्यक्तित्व कह लीजिए, वो जुड़ी हुई हैं। आप उनको देख सकते हैं अपने अपने लैपटॉप के या अपने टीवी के स्क्रीन पे। मैं इनका बहुत बड़ा फ़ैन रहा हूँ। इनके कार्यक्रमों को मैंने बसों में पैदल चलते हुए, मतलब एज अ मुस्कुराते हुए इनका भेजा फ्राई सुना है, इनका टॉक सुने हैं, इनके जो क्रॉस बॉर्डर पे ये दो लोगों को बुला करके, दो व्यक्तित्व को बुला के जो इतनी अच्छी इन्होंने डिबेट्स करवाई हैं वो सुना है। तो मैंने इनसे बहुत कुछ सीखा है और इनका बहुत बड़ा फ़ैन हूँ। और मेरे जैसे छोटे से चैनल पे ये आई हैं, आप समझ सकते हैं कि इनका दिल कितना बड़ा है। और अब मैं आपका ज़्यादा समय नहीं लूँगा, आप सबसे मैं इंट्रोड्यूस करवाना चाहूँगा आपकी, हमारी, हम सब की बहुत favourite journalist across the globe, India and Pakistan में स्पेशली, आरज़ू काज़मी जी को। Arzoo ji, welcome to the show.
Thank you so much sir कि आज आपने बुलाया, बहुत अच्छा लग रहा है आपके शो में आके और इतनी सारी तारीफें सुन के तो और भी अच्छा लग रहा है सर <laughs> जो आपने की है, बहुत शुक्रिया। Thank you so much.
आपकी जितनी तारीफ की जाए कम है और ये बिल्कुल सच बात है। अच्छा आरज़ू जी, हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि आप पाकिस्तान में रहती हैं और आपने अपने बचपन के बारे में या जो भी अपने बारे में आप लोगों को बताना चाहिए, क्योंकि बहुत कम पता है लोगों को, तो जो आप कंफर्टेबल हों, जो आप समझ सकती हैं बताएं, तो उतन, वो हमारे लोगों को बताएं ताकि आपके फैंस को आपके बारे में पता चले। स्पेशली आप खाना क्या पसंद करती हैं, टाइम पास में क्या अच्छा लगता है, और भी जो भी आपको, जो आप बताने में कंफर्टेबल हो।
हाँ बिल्कुल सर, सबसे पहले दोबारा बहुत शुक्रिया कि आज आपने अपने चैनल पे बुलाया। बहुत अच्छा चैनल है आपका और ऐसी कोई बात नहीं है कि छोटा चैनल है। जब मैंने शुरू किया था तो मेरे ख्याल है 370 सब्सक्राइबर्स थे, तो उस मुकाबले में आपका बहुत आगे है।
<laughs>
तो आ, बिल्कुल सर, कराची में मैं पैदा हुई हूँ और आ, अब तो खैर इस्लामाबाद में बहुत टाइम से, स्कूलिंग टाइम से ही इस्लामाबाद शिफ्ट हो गए थे हम लोग, क्योंकि मेरे फादर जो हैं वो भी, जिनकी पिक्चर है पीछे, आ, वो भी जर्नलिस्ट थे और एक घर में मेरे माहौल था जर्नलिज्म का, होता है जैसे जर्नलिस्ट आए हैं बात कर रहे हैं और बातें के बच्चे जो होते हैं वो ज़ाहिर है नहीं सुन रहे होते कि क्या चल रहा है, लेकिन बहरहाल एक जर्नलिज्म का एक कहना चाहिए कि माहौल रहता था घर के अंदर भी।
अच्छा।
और उसके बाद उससे पहले बल्कि अगर मैं जाऊं तो मेरे दो बड़े भाई हैं मेरे और आ, मैं काफ़ी गैप के बाद हूँ उनसे। और उसके बाद जो आ, मेरी मदर बताया करती थी कि उनको कोई शौक नहीं था कि एक बच्चा और हो, वो सोचती थी दो काफ़ी है। तो even she went to her doctor और उन्होंने कहा कि भैया मुझे नहीं चाहिए। तो डॉक्टर उनकी पारसी थी उस वक्त, तो उन्होंने कहा कि भाई क्या हो गया, दो ही तो बच्चे हैं, तो कोई बात नहीं एक और। तो इस तरीके से मैं जैसे कहते हैं ज़बरदस्ती में जो है वो मैं आ गई इस दुनिया में। और बहुत ज़्यादा लाड लाडली जैसे होते हैं ना उस तरह के और एक हमारे घर में बड़ा वो बल्कि मेरे एक दोस्त मैंने उनको कहा कि मेरे फादर ने मुझे कभी बेटी कहा ही नहीं, वो कहते थे तो मेरा बेटा है। तो उन्होंने कहा टिपिकल यूपी स्टाइल कि यूपी में भी शायद जो बेटियाँ होती हैं उनको बेटा ही बोला जाता है। तो इस तरह की मेरी मतलब बहुत जिसे कहते हैं ना लाडली थी और हर चीज़ में बल्कि टीवी मुझे खाना खाते टीवी देखने का शुरू से आदत है। और पहले भी जब देखा करती थी तो यही होता था कि मुझे ये भी चाहिए, जो कमर्शियल्स आ रहे होते थे ना मुझे ये भी चाहिए और मुझे ये भी चाहिए। और मेरे भाई जो है बड़े सबसे बड़े भाई मुझे कहते थे कि पहले तुम आराम से देख लो, फिर लिस्ट बना के दे देना। तो इस तरह की मतलब एक बड़ी जैसे कहना चाहिए कि लाड प्यार में एक जैसे होते हैं ना बेटियाँ के वो कि बस मेरे फादर कहते थे इसके आने से कलर आ गया है कि हर वक्त तैयारियाँ हो रही होती थी मेरी, कभी ये ड्रेस लेना है और कभी ये चूड़ियाँ लेनी है। तो इस तरह से रहा। उसके बाद स्कूलिंग मेरी जो थी वो कराची से ही ट्रिनिटी मेथोडिस्ट चर्च का स्कूल था हमारा। तो इस वजह से मैं शुरू से ही जैसे कहना चाहिए कि डिफरेंट रिलीजन के स्टूडेंट्स के साथ पढ़ी हूँ, जिसमें हिंदू भी थे, पारसी भी थे, क्रिश्चियंस भी थे। तो शायद इस वजह से भी और दूसरे मेरे घर का माहौल भी ऐसा था, मेरे पेरेंट्स ने कभी कोई नेगेटिव बात किसी के बारे में ना की, ना सिखाई। तो उन्हीं लोगों में मैं जैसे कहना चाहिए कि बड़ी हुई पढ़ के लिख के और उसके बाद मेरे फादर जो थे वो भी क्योंकि जर्नलिस्ट थे, उनकी ट्रांसफ़र हो गई थी इस्लामाबाद, तो हम लोग फिर इस्लामाबाद आ गए। यहाँ पर आकर जो है वो कॉलेज मैंने यहीं से स्टार्ट लिया था इस्लामाबाद से। मैंने जो है वो जर्नलिज्म में और उसमें मास्टर्स जो है वो मैंने दोनों जो है वो जर्नलिज्म में की है, ग्रेजुएशन भी और मास्टर्स भी। दोनों मेरा जर्नलिज्म में बहुत से लोग पूछते हैं कि क्यों आपने किया, बल्कि मैं एक मॉर्निंग शो में गई तो वहाँ पे किसी ने मुझसे सवाल किया कि अच्छा तो आपने जर्नलिज्म में मास्टर्स की है और ग्रेजुएशन, तो क्यों आई आप जर्नलिज्म में? मैंने कहा जब घर में बड़ा जर्नलिज्म का माहौल था, मेरे फादर जर्नलिस्ट थे, तो उसी तरह की बातें हुआ करती थी। जब मैं घर आई वापस, मेरे भाई ने कहा ये तुम क्या बोलकर आई हो, इसलिए कि तुम तो देखती नहीं थी कि अब्बू क्या कर रहे हैं। मैंने कहा तो अब मैं क्या बोलती कि मेरे नंबर नहीं आए थे साइंस में, तो इसलिए मैंने जर्नलिज्म पढ़ ली जबरदस्ती में। <laughs> तो इस किस्म की भी जो है वो चीजें हुआ करती हैं लाइफ में, तो वो भी होती रही। फिर उसके बाद खैर जर्नलिज्म मैंने पढ़ ली थी और मुझे जाहिर है फील्ड में काम भी करना था, लेकिन उससे बहुत पहले अभिषेक जी हमारा हमारा सादा सा घर था, मतलब हम सादा सी फैमिली के लोग हैं, हमारे पास कोई ये नहीं था कि बड़ी हमारी कोई जायदादें रखी हुई हैं, बहुत गाड़ियां खड़ी हुई हैं, जैसे सिंपल सा घर होता है। और मेरे फादर जो हैं वो खतरनाक हद तक ईमानदार थे और इस कदर के उनके साथ उनके जो कोलीग्स होते थे, जो उनके साथ ऑफिस में काम करते थे, उनके बच्चों के पास या उनके पास जो चीजें होती थी वो हमारे पास नहीं होती थी।
और uh, मैं as a child I always I feel के uh, मैं बड़ी नाराज़ रहती थी अपने फादर से कि यार ये क्या बात है ना, वो फलाने अंकल उनके बच्चों के पास है सब है, तो ये भी तो वही है, तो हमारे पास क्यों नहीं है? तो uh, लेकिन ये कि उस वक्त वो चीज़ नहीं समझ में आती थी, जैसे बच्चों को नहीं आती, बस ये लगता था कि हमारे पास क्यों नहीं है। लेकिन जैसे जैसे फिर बड़े होते गए, खुद फील्ड में आए, तो आ, हमें लगा कि मुझे अब बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो मैं एग्जैक्टली वही करती हूँ जो मेरे फादर किया करते थे। तो लेकिन ये ज़रूर है कि I feel proud of him. और अब मैं अगर कहीं जाऊँ तो मैं अगर बात करती हूँ, उनका नाम लेती हूँ, तो मुझे पता होता है कि अगला ये नहीं सोचेगा कि अच्छा इसके फादर तो इतने करप्ट थे, वो नहीं, बल्कि बहुत रिस्पेक्ट के साथ लोग नाम लेते हैं, बहुत रिस्पेक्ट के साथ लोग याद करते हैं। ये और बात है कि जब बच्चे छोटे होते हैं तो उनको शायद ये महसूस हो रहा होता है कि यार हमारे पास तो ये नहीं है और हमारे पास तो वो नहीं है, तो दूसरे बड़े मज़े में। मुझे आज भी याद है, I was in first year और जो कॉलेज में हमारी छुट्टियां होती थी, समर वेकेशंस हैं या कोई वेकेशंस हैं, तो मैंने उस टाइम पर ही एक स्कूल में जॉब कर ली थी। प्राइमरी स्कूल के बच्चे थे छोटे जैसे होते हैं, तो प्ले स्कूल के के थोड़े पैसे मिल जाएंगे तो चलो हम अपने कोई चीज़ें वीज़ें ले लिया करेंगे। तो उस टाइम से जो काम करने की आदत शुरू हुई तो वो अभी तक, हालांकि ऐसा नहीं था कि घर में कोई पेरेंट्स ने किसी चीज़ की कमी रखी थी, लेकिन फिर भी एक होता है ना कि अपने पैसे अपने होते हैं, तो आ, वो काम करना शुरू किया था। लेकिन अब मुझे खुद ऐसा लगता है कि जब मैं अपने कुलीग्स को देखती हूँ या अपने मीडिया के लोगों को देखती हूँ, जो पाकिस्तान की बात कर रही हूँ, जो टीवी चैनल्स पर हैं या किसी और फील्ड में हैं या इवन यूट्यूब पे कहीं कर रहे हैं, तो मुझे लगता है कहीं कहीं मैं शायद अपने फादर की उस चीज़ को अपने अंदर ले बैठी हूँ जो मुझे खुद को पसंद नहीं थी। और अब फिर वही हाल है कि जो उन लोगों के पास है वो शायद मेरे पास नहीं है। लेकिन फिर भी ये है कि एक चीज़ है कि मैं गर्दन उठा के, जिसे कहते हैं ना सर उठा के यूं घूम रही होती हूँ और मुझे किसी से डर नहीं लगता। वो जो लोग कहते हैं ना कि आप डरती नहीं है, क्योंकि मैंने किसी से भी फायदा नहीं उठाया, ना इस्टेब्लिशमेंट से कुछ मांगा, ना गवर्नमेंट से कुछ मांगा, ना किसी बिजनेस कम्युनिटी से कुछ कुछ लिया। तो इसलिए कोई मेरे ऊपर ये उंगली नहीं उठा सकता कि जी आप हमारे हक में बोलें क्योंकि हमने आपको फलानी चीज दी। तो वो चीज मेरे पास जो है वो एक जैसे कहना चाहिए जो मैंने गेन किया वो शायद ये है।
अच्छा, तो जब आपने जर्नलिज्म की को डिसाइड कर लिया, चूज कर लिया, तो फिर आपकी पहली जॉब कैसे मिली, फिर आप इंडियन टीवी पे कैसे आई और वो वाली जर्नी के बारे में थोड़ा बताइएगा।
हम्म। अच्छा सर, आ, वो ऐसा हुआ कि सबसे पहले तो मैंने एक न्यूज़पेपर में जॉब की थी। बलूचिस्तान टाइम्स एक पेपर आता था यहाँ पे, छोटा सा न्यूज़पेपर था, तो वो वो भी मेरे फादर के फ्रेंड थे जिनका न्यूज़पेपर था, तो उन्होंने कहा चलो इसको अपने न्यूज़पेपर में रख लो, जरा काम भी सीख लेगी, थोड़ा इसको समझ भी आएगी कैसे होता है। तो वहाँ पे मैंने आ, सबसे पहले जॉब स्टार्ट की और वहाँ जाके ऐसे ऐसे देखा कि किस तरीके से जो है वो प्रिंटिंग, जाहिर है प्रिंटिंग मीडिया में कैसे काम होता है, तो प्रिंट मीडिया में सबसे पहले काम शुरू किया, फिर आर्टिकल्स लिखने शुरू किए। और हमारे यहाँ एक बड़े ज़बरदस्त जर्नलिस्ट हुआ करते थे आदिशर कावस जी, तो मैं उनकी बहुत बहुत फ़ैन हूँ। तो मैं कराची जाया करती थी और उनसे जब भी कराची जाती थी उनसे ज़रूर मिलकर आती थी। तो उनको मैं ईमेल कर देती थी अपने आर्टिकल्स ना कि वो मुझे बताएँ कि ये ठीक है या इसमें कुछ चेंज करना है, कुछ करना है। तो कई बार उन्होंने मुझे उसमें जो है वो करेक्शन करके भी भेजी, बताया भी। तो ऐसे करके ना मैं अपना, क्योंकि मैं बिलीव करती हूँ कि इंसान शायद आखिरी सांस तक सीखने का जो प्रोसेस है वो ख़त्म नहीं होता।
हम्म।
This is what I believe. ऐसे बहुत से लोग कहते हैं कि बस जी सीख लिया, आप तो बहुत माहिर हो गए, तो ऐसा कुछ नहीं है, हम रोज़ के डेली बेसिस पे हम सीख रहे होते हैं।
यस।
तो इस तरह से वो शुरू किया। फिर जब फेसबुक का आया था, नया नया फेसबुक आया था, तो बहुत से लोगों को हमने ऐड कर लिया था। हमें समझ तो आती नहीं थी कि क्या करना है, तो जो आ रहा है मुझसे चलो इसको भी ऐड कर लेते हैं। अच्छा, इंडिया से हमेशा एक एक रहा मेरा ताल्लुक, क्योंकि मेरे पेरेंट्स जो हैं वो, मेरे फादर प्रयागराज से आए थे, यहाँ पे इलाहाबाद जो कहलाता था पहले, और मदर मेरी जो थी वो दिल्ली से आई थी। तो हमारे घर में जो है वो इसी वजह से बहुत ज़्यादा लैंग्वेज भी आप अगर देखें तो कई वर्ड हिंदी के मैं वैसे भी बोलती हूँ, तो वो घर में था माहौल। तो मुझे फिर कई इंडियन भी मिले फेसबुक पे, मैंने उनको ऐड किया। उनमें एक दो तो ऐसे थे कि हम लोग 10-12 साल शायद हमें उस वक्त अभी तक शायद हो गए होंगे या उससे भी ज़्यादा, कि हमने साथ साथ ही हम स्टडीज़ भी कर रहे थे और वहाँ फेसबुक पे बातें भी हुआ करती थी। फिर उन्होंने भी मीडिया ज्वाइन कर लिया, इधर से मैंने भी मीडिया ज्वाइन कर लिया। तो मैं उनको कहती थी कि भाई आप मेरा नंबर दीजिए ना, मैं देखती थी लोग जाते हैं तो मैं कहती थी मेरा नंबर भी दो। वो कहती थी तुमसे नहीं हो पाएगा, तुम नहीं कर सकती। अच्छा मैं क्यों नहीं कर सकती? कहती यार तुम बहुत पोलाइटली बात करती हो, तुमसे नहीं हो पाएगा। मैं कोई दो साल उसको कहती रही और वो आज भी वो मीडिया में, और अब उल्टा वो मुझे अपने चैनल पे बुलाते हैं तो मैं जाती नहीं कि निकलो इधर से। तो <laughs> आ, यार तुमने मुझे इतना डिसहार्ट कर दिया था कि मैं नहीं कर पाऊंगी। तो फिर पता नहीं किधर से जो है वो रिपब्लिक वालों को मेरा नंबर किसी ने दिया या कहीं से उनको मिला।
हम्म।
तो मैं उन दिनों टीवी चैनल के साथ काम कर रही थी। मैंने कोई चार पांच साल जो है वो पाकिस्तान का जो मेन स्ट्रीम मीडिया है उधर टीवी चैनल्स के साथ काम किया है, पॉलिटिकल शोज किया करती थी। वो तो बाद में फिर ये हुआ कि वो खान साहब आए तो उन्होंने कहा ये नहीं बोलना और वो नहीं बोलना, तो फिर मैंने छोड़ दिया उसको। तो वहां से फिर मुझे सच, अच्छा सबसे पहला जो ऑफर आई वो थी भी अर्नब गोस्वामी जी के शो की। अब उनको मैंने कभी देखा सुना तो नहीं था कोई खास, लेकिन मैंने उनके बारे में बहुत सुना था कि बहुत शोर मचाते हैं, बोलने नहीं देते, बड़ी बहुत मुश्किल होती है लोगों को ये वो। अब मैंने ओके तो कर दिया और उनके शो से समझे एक घंटे पहले तक मैं सोचती थी कि मैं मना ही कर दूं, इतनी मुझे घबराहट हो रही थी पता नहीं क्या होगा। लेकिन खैर फिर मैंने ज्वाइन कर लिया। उन्होंने लोगों ने कहा बड़ी इंसल्ट करते हैं, बड़ा ये करते हैं, तो खैर मैंने ज्वाइन कर लिया उनका शो। अब उस दिन हुआ ये था कि कोई मिसाइल का जो है ना वो एक्सपेरिमेंट पाकिस्तान ने किया था। और मैंने सुबह से टीवी ही नहीं देखा तो मुझे पता ही नहीं क्या किया। अब मैं शो में भी बैठी हुई और फर्स्ट क्वेश्चन भी मुझे से कर दिया उन्होंने, वरना वो इधर उधर घूम फिर कर आते ना तो तब तक मैं सुन लेती कि क्या हुआ है, लेकिन उन्होंने फर्स्ट क्वेश्चन ही मुझसे कर दिया। उससे पहले वो जैसे आपको पता है अर्नब जी का कि वो बात करते हैं, उन्होंने कहा जी एक दिवाली की फुलझड़ी बनाई है पाकिस्तान ने और उसके बाद शोर मचा रहा है और इस किस्म की बातें उन्होंने की। तो जब उन्होंने मुझे क्वेश्चन किया तो अब मुझे तो उसका एबीसीडी भी नहीं पता था कि आखिर हुआ क्या है, लेकिन खैर मैंने उन्हीं की बात को पकड़ के मैंने कहा कि सर जब आप खुद कह रहे हैं कि दिवाली की फुलझड़ी है, उससे पटाखा है, उससे ज्यादा कुछ नहीं है, तो फिर डिस्कस क्यों कर रहे हैं। तो उसके बाद वो जैसे अर्नब जी का स्टाइल है, वो उड़ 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 करके वो फिर इधर उधर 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 हो गया, मेरी जान बच गई उधर। और बाद में वो सब लोग जो बाकी लोग बैठे हुए थे आ, उनसे बात करने रहे, तो फिर मैंने असल स्टोरी पकड़ ली कि असल में हुआ क्या है। फिर मैंने कहा तोबा, कल से मैंने तोबा की उस दिन कि मैं रोज सुबह को सबसे पहले टीवी ऑन करूंगी, उसके बाद चाय पीऊंगी। तो <laughs> क्योंकि उस दिन वो न्यूज मेरे सामने नहीं आई थी और मुझसे ये हुआ कि शो में, वो भी लाइव शो में जाना पड़ गया। और फिर ऐसा हुआ कि बस फिर उनके ही चैनल पे कई बार मैं गई और हुआ ये था कि लोग लड़ा करते थे और मैं हंसा करती थी बैठ के वहां पे। <laughs> मैं वाहिद पाकिस्तानी थी जो हंस पड़ती थी, तो सबने कहा ये कौन है जो पाकिस्तान से आती है और हंसती रहती है।
हुँ।
बल्कि मुझे बहुत से हमारे जो पैनलिस्ट, पाकिस्तानी पैनलिस्ट हुआ करते थे, उन्होंने मुझे कॉल्स की, बाकायदा दो तीन बार कॉल्स की और कहा कि जी जरा गुस्से से रहा करें, आप क्या करती हैं, आप हंस पड़ती हैं, मतलब इतनी सीरियस डिबेट चल रही होती है और बीच में आप जो है आप हंसने लग जाती हैं। मैं भाई क्या करूं, आप लोग लड़ते हैं, आपको देख के मुझे हंसी आ जाती है। नहीं नहीं ऐसा नहीं करना, अच्छा आरज़ू वो सारा माहौल खराब हो जाता है, एकदम बात खराब हो जाती है। मैं अच्छा कोशिश करूंगी। फिर अगली बार फिर मुझे हंसी आ जाए, फिर उन साहब का मुझे फोन आ जाए, बल्कि वो भी बड़े फेमस है इंडिया में और आ, हम लोग एक दूसरे के शोज में जब जाते हैं तो हम बहुत लाइक पुलिंग भी करते हैं, तो मेरा ख्याल है आपकी ऑडियंस समझ जाएगी मैं किसकी बात कर रही हूँ। तो उसके बाद जो है उन्होंने फिर थर्ड टाइम उन साहब ने मुझे फोन किया और कहने लगे कि तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता, तुम बाय डिफॉल्ट ऐसी हो, तो इसलिए अब तुमको हम कहना छोड़ देंगे, तुम मत ऐसा करो।
हुँ।
लेकिन फिर मुझे उन लोगों ने ये भी समझाया था पाकिस्तान के जो पैनलिस्ट थे कि आपने कुछ सुनना नहीं है, किसी की बात सुननी नहीं है, बस आपने लड़ पड़ना है, आपने उनके ऊपर पड़ जाना। बल्कि मैंने तारिक फतेह साहब जो बहुत ही मेरे फेवरेट रहे, मैं उनके साथ जब आई शो में फर्स्ट टाइम या शायद सेकंड टाइम था या क्या, तो मैं उनको ठीक से जानती भी नहीं थी और मैंने शोर मचाना शुरू कर दिया। इतना मैं बोली उनके ऊपर, इतना बोली कि बेचारे वो भी हैरान परेशान कि आखिर ये उसको हुआ क्या है। और बाद में जब मैंने वो रिकॉर्डिंग देखी तो मैंने कहा बात तो वो ठीक ही कर रहे थे, मैं खामखा ही शोर मचा रही थी। फिर आहिस्ता आहिस्ता करके फिर मैंने जो है वो अपना कहना चाहिए कि वो बात छोड़ी और मैंने कहा नहीं, अब जो सही है मैं वही बात करूंगी। और उसमें ये होता है कि आपको जलेबियां भी नहीं बनानी पड़ती, आपको याद भी नहीं रखना पड़ता कि आपने आखिर यहाँ पे कहानी क्या सुनानी है, जब आप सिर्फ सच बोल रहे होते हैं। तो फिर उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता करके बस सर ये सिलसिला चलता रहा।
जी, जी।
वाकई में मैंने भी आपको टीवी पे देखा था कई बार और उस समय तो आप इतना फोर्सफुली पाकिस्तान को रिप्रेजेंट मैंने रिप्रेजेंट करती थी। मैंने आपकी लड़ाइयाँ भी देखी हैं तारिक फतेह सर के साथ। <laughs> फिर आपका यूट्यूब चैनल पे हमें आपका डिफरेंट अवतार दिखा और हम लोग तभी से आपके फ़ैन थे और ये आपके यूट्यूब को तो मैंने बताया कितनी बार देखा होगा मैंने। अच्छा Arzoo ji, अब ये बताइए कि एक हमारे दर्शकों को कि आप एक फीमेल हैं प्लस जर्नलिस्ट हैं, तो एक फीमेल जर्नलिस्ट को क्या फेस करना पड़ता होगा जब वो अपना करियर बनाना चाहती है इस फील्ड में? क्या इजी है? क्या टिप्स देना चाहेंगी आप? और क्या आपको पाकिस्तानी फीमेल होने की वजह से कुछ एडेड एडवांटेज या डिसएडवांटेज रहे?
देखिए मेरे ख्याल से तो सबसे पहले तो ये कि एज अ फीमेल अगर आप काम करने के लिए बाहर निकलते हैं कहीं भी, I don't know about India, hopefully वहाँ पे भी शायद ऐसा ही होता होगा, लेकिन पाकिस्तान में इतना कोई आसान काम नहीं है। आपको सौ तरह के लोग मिलते हैं जो आपको डिस्करेज करते हैं, सौ तरह के लोग मिलते हैं जो आपको गलत एडवाइस भी करते हैं, जिससे उल्टा आपको नुकसान हो जाता है कोई फ़ायदा होने के बजाय। तो दूसरा ये कि एक जूनियर्स को हमारे यहाँ कोई बहुत ऐसे लोग नहीं है कि जो सपोर्ट करते हो। ये चीज़ हमेशा से रही है और शायद अभी भी होगी कि जब कोई जूनियर आता है या कोई नया आता है तो हमारे जो सीनियर्स हैं, हम एक दूसरे की हमारे एक दूसरे की मदद करने का कोई रिवाज है नहीं, बहुत कम है, अगर है भी तो बहुत कम है। और उसमें ज़्यादातर यही होता है कि यार इसने क्या करना है, इसको साइड पे करो ना, क्योंकि अगर ऐसा ना हो कि मेरे से अच्छा ना कर जाए तो इसलिए भी साइड पे कर दो। तो उस किस्म की चीज़ें चलती हैं। बाकी जो जैसे हमारे पॉलिटिशियंस हैं या हमारी एस्टेब्लिशमेंट या आर्मी है या कोई भी इदारा है, ऐसे ही जो करप्शन है वो इस पे मीडिया में भी बहुत है। मीडिया में पर्ची सिस्टम भी बहुत है। आप किसी से सिफारिश करा के लाएंगे, आपको बड़े से बड़े चैनल पे बिठा देंगे। आप और दूसरी तरह की करप्शन करेंगे तो आप फिर आगे बढ़ते जाएंगे, नहीं करेंगे तो आप उधर ही कहीं गायब हो जाएंगे, उसके बाद आपका नाम ही गायब हो जाएगा। ऐसा भी होता रहा है। लेकिन ज़ाहिर है वो सब चीज़ें जो हैं वो देखी मैंने, फेस की हैं। और ये है कि मैं बस ये था कि मैंने उन चीज़ों को फॉलो नहीं किया, मैंने उन उन शर्तों को पूरा नहीं किया, मैं उन चीज़ों से डरी नहीं, मैं मुझे बहुत ज़्यादा क्रेज़ नहीं था स्क्रीन पे आने का। मुझे था कि अच्छा हो गया तो हो गया, नहीं हुआ तो कोई बात नहीं, मैं उस उस टाइप का मेरा मेरा रहा। उसके बाद मैंने एज अ मीडिया कंसल्टेंट भी काम किया, तो उसमें तो वैसे भी आप स्क्रीन पे इतना नहीं होते आपको, बल्कि जो दूसरे पॉलिटिशियन या कोई आ, कहना चाहिए कंपनी होती है या कुछ होती है, उनको लेकर आगे बढ़ना होता है, तो उनको बल्कि बिठाना होता है टीवी पे, खुद नहीं आना होता। फिर बीच में ये हुआ कि आ, मैंने एक ऑयल कंपनी में काम किया कुछ कुछ मंथ्स के लिए। वो इंटरनेशनल कंपनी थी किसी और कंट्री की। तो आ, मैं किसी पार्टी में गई थी, वहां पे उनका एमडी आए हुए थे, तो उन्होंने मुझे ऑफ़र किया कि जी आप जो है वो मेरे साथ काम कर लीजिए as a as a helper और एज़ अ सेक्रेटरी व्हाटएवर। तो मैंने कहा भाई मैं क्या करूँगी, मैं तो जर्नलिस्ट हूँ, मेरा तो मतलब ये काम ही नहीं है। अच्छा उन दिनों मेरे पास कोई जॉब वगैरह भी नहीं थी। उन्होंने कहा मैं एज़ अ मीडिया कंसल्टेंट कर रही थी, वो भी प्राइवेट यानी फ्रीलांस फ्रीलांसर के तौर पे मैं कर रही थी। उन्होंने मुझे कहा कि नहीं, नहीं आप कर लीजिए। अच्छा मैंने उनसे जान छुड़ाने के लिए उनको $1000 बता दिया उस वक़्त, ये मेरे ख़्याल है बात होगी 2011 या 12 की। तो मैंने कहा भाग जाएँगे वो वन 1000 सुन के। तो उन्होंने कहा नहीं अच्छा ठीक है आप फिर भी आ जाइए। अच्छा मैं फिर भी उन्होंने कहा ठीक है मुझे क्या, तो मैं फिर मैंने जॉइन कर लिया वहाँ पे कि वो था जैसे 9 टू 5 जॉब होती है वो थी कि गए और उनका ट्रांसलेशन का ज़्यादातर काम था कि वो जो अपनी लैंग्वेज में वो जो लेटर बनाते थे उसको ट्रांसलेट करना होता था इंग्लिश में, तो वो अक्सर आप पता है गूगल वूगल से करके कुछ ना कुछ सेटिंग कर लिया करते थे। फिर फाइल्स वाइल्स सेट कर दी हैं, इस किस्म के ऐसे कुछ काम थे। कोई ख़ास ऐसी चीज़ नहीं थी जिससे कि मुझे कोई परेशानी होती। और जो वहाँ पर पाकिस्तानी स्टाफ था उसको भी ज़ाहिर है वो भी हेल्प कर देते थे कि फ़ाइल वगैरह बनानी है या क्या काम है। फिर अ, हुआ ये कि अ, कुछ ही वीक्स में मुझे ये पता चला कि मुझसे पहले 2 लड़कियाँ छोड़ के जा चुकी थी। एक जो थी वो 3 वीक्स में चली गई थी, उससे पहले जो थी वो डेढ़ हफ़ डेढ़ महीना काम करके वो भी चली गई थी। तो मैं वैसे ही वो आप जानते हैं जो जर्नलिस्ट होते हैं उनमें एक बड़ा एक वो जैसे हम बोलते हैं कीड़ा होता है कि यार ये क्या हुआ है ना, तो वो ज़रा पता करते हैं। तो खामख़ाह हमें होती है ना, तो मैंने फिर ज़रा चेक करना शुरू किया तो पता चला कि उन लड़कियों को जो है वो एमडी साहब जो थे, जो कि फॉरेनर थे, उन्होंने जो है वो कुछ तंग-वंग किया, कोई डराया-वराया तो वो लड़कियाँ छोड़ के भाग गईं। अच्छा इतनी देर में अच्छा इसमें एक गलती या कह लीजिए कि हरकतें हमारे पाकिस्तानियों की भी होती हैं कि हम फॉरेनर्स को इतना चढ़ाते हैं कि यहाँ पे आप किसी भी फीमेल को हैरेस कर लीजिए, वो कुछ बोलेंगी नहीं। क्योंकि हमारे यहाँ सोसाइटी ऐसी है ना कि वो कहेंगे कि लोग क्या कहेंगे, अ, लोगों को हम कैसे फेस करेंगे कि किसी ने हमें डराया है। तो लड़कियाँ बगैर कोई बात किए वो भाग जाती हैं, तो वो 2 लो लड़कियाँ भाग गई थी। तो उन्होंने क्या किया, इन्होंने वही गेम मेरे साथ शुरू किया। मुझे कह रहे हैं कभी 6 बजे आ जाओ, कभी 4 बजे आ जाओ, कभी ऑफ़िस ख़त्म होने के बाद रुको। तो मैंने कहा मैं नहीं रुक सकती, मेरी मदर को उन दिनों फर्स्ट हार्ट अटैक हुआ था and I was so busy के मुझे उनको भी देखना था। तो और वैसे भी मैंने कहा मैं ऑफ़िस आवर्स के बाद क्यों रुकूँ अगर एक मैं मल्टीनेशनल कंपनी में काम कर रही हूँ। अच्छा मेरा एम्बेसी वगैरह में वैसे ही बड़ा आना-जाना था, वो फंक्शंस वगैरह होते थे तो एज़ अ जर्नलिस्ट मैं जाया करती थी, तो मुझे सारे ही एम्बेसडर्स भी पहचानते थे और सब। फिर उन साहब ने मुझे ज़्यादा एमडी साहब ने तंग करना शुरू किया, जब उन्होंने ज़्यादा तंग करना शुरू किया तो मैंने उनको कहा कि मैं लेटर लिख दूँगी आपके हेड ऑफ़िस कि आप यहाँ पे परेशान कर रहे हैं फीमेल स्टाफ को। तो वो कहने लगे कि कोई बात नहीं है, वो डरे नहीं उस बात से, उनको लगा कि क्या लेटर लिखेगी। वो इत्तेफ़ाक ऐसा हुआ कि मैंने लेटर लिख दिया और मैंने उनके हेड ऑफ़िस भी भेज दिया और उनके एम्बेसी जो यहाँ पर है वहाँ भी भेज दिया, एम्बेसडर को भी भेज दिया, एम्बेसडर की सेक्रेटरी मेरी फ्रेंड थी, उसको भी भेज दिया।
और वो कोई अ, इंडियन या कह लीजिए कि एशियन या पाकिस्तानी ऑफिस तो था नहीं ना कि जहाँ पे हम कहते हैं कि कोई बात नहीं जी लड़की की गलती होगी। उन्होंने खट करके जो है वो उनको साहब को 2 दिन में पहले अपनी कंट्री में बुला लिया। वहाँ पे बुला के उनकी थोड़ी छित्रौल हुई और यहाँ से मैंने उनको कहा था कि इनके ज़रा फ़ोन च वो चेक करें, फ़ोन कह रही हूँ सॉरी, इनके ज़रा कैमराज़ चेक करें कि ये मुझे जो है कह रहे हैं 6 बजे बैठो ऑफ़िस में, कभी कह रहे हैं 8 बजे आ जाओ, कभी क्या, तो किस लिए? तो फिर बहरहाल वो उनको फिर हटा दिया गया सीट पे से, लेकिन मैं भी साथ ही मैं भी बहुत बेज़ार हो गई थी, मैंने भी फिर वो जॉब से मैं भी चली गई। और लेकिन ये है कि इसके लिए बहुत आपको फैमिली सपोर्ट चाहिए होती है, थोड़ी आपको हिम्मत चाहिए होती है, आप ये ना डरें, मैं फीमेल्स को कह रही हूँ कि जी लोग क्या कहेंगे, क्योंकि ये जो लोग क्या कहेंगे वाली थ्योरी होती है ना हमारे यहाँ, वो बिल्कुल बेकार है। इसलिए कि जहाँ पे आप कंफर्टेबल नहीं हैं, आपको डराया धमकाया जा रहा है, तो वो फिर आप और डरेंगे और धम, और धमकियाँ मिलेंगी। तो इसलिए मेरा ख्याल है लड़कियों को आगे बढ़ के बोलना चाहिए और ऐसे लोगों के तो कान के नीचे एक रख के देनी चाहिए ताकि वो सीधे हो जाएं। तो इस तरह की भी सर सिचुएशन आई, इस तरह के भी जो है वो चीज़ें फेस करने को मिली। मगर फाइनली फिर उसके बाद ये हुआ कि हम टीवी चैनल में करती रही, टीवी चैनल पे भी फिर ये हुआ कि जी आप ये नहीं बोल सकते, वो नहीं बोल सकते, इमरान खान को ना कहें तो उसके मिनिस्टर्स को ना कहें। फिर मैंने फिर कोविड भी आ गया इस बीच में, कोविड हुआ तो मैंने फिर वो भी छोड़ दिया टीवी चैनल। अब मैं घर बैठी थी और एकदम मतलब जिसे कहते हैं ना बिल्कुल जॉबलेस, पेनीलेस, <laughs> हर तरह का बिल्कुल खाली। तो फिर पहले आप क्वेश्चन कर लें, फिर मैं आगे की कहानी बताती हूँ।
हाँ नहीं, आगे की कहानी बड़ी इंटरेस्टिंग हो रही थी और मैं यही कहूँगा कि आपने बहुत अच्छी बात कही। आपको आवाज़ आ रही है मेरी?
जी जी, अब आ रही है। आपका फ्रेम फ्रीज हो गया था।
जी वो इन, हाँ वो मेरा लाइट चले गई तो इंटरनेट चला गया। तो मैं ये पूछ रहा था कि मैं ये बोलना चाह रहा कि आपकी ये कहानी से मैंने ये बात मैं बिल्कुल कहना चाहूँगा, जो हमारी बहनें हैं, माताएं हैं बाहर, तो मेरी माता जी खुद भी एक फीमेल थी और वो बाहर काम करती थी, तो मैं समझ सकता हूँ इस चीज़ को कि विक्टिम ब्लेमिंग जो है ना वो बहुत बुरी चीज़ है। और यदि आपके साथ ऐसा हो रहा है तो इसमें शर्माएं नहीं, उसकी आवाज़ उठाएं, क्योंकि इसमें आपकी गलती नहीं है, गलती किसी और की है। तो खुद के ऊपर गलती देना ना सीखें, आप उसको स्ट्रिक्टली आवाज़ को उठाएं ताकि फिर लोग, आप एक ऐसा करेंगे तो और भी लोग कहने करने से उसको डरेंगे।
हम्म।
और इसके साथ ये भी मैं कहना चाहूँगा कि इसका गलत उपयोग भी ना करें कि जो नहीं कर रहा है उसको ज़बरदस्ती परेशान करें, वो भी आप ना करें। उससे भी क्या होता है कि फिर अ, पुरुष और महिलाएँ जो है उनको एक जगह काम करने में दिक्कत हो जाएगी, तो दोनों ही इम्पोर्टेंट।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो Arzoo ji, मैं ये अब आपके जो आखिरी पड़ाव पे मतलब हम लोग चल रहे हैं, मैं ये जानना चाहूँगा कि आपने बताया कि आप पेनीलेस हो गई थी, यूट्यूब के आपको आइडिया है, पर आपको ये नहीं लगा कि मैं इतने बड़े जर्नलिस्ट के बेटी हूँ और मैं खुद भी टीवीओ में काम कर चुकी हूँ और मैं अब यूट्यूब में आऊँ तो ये तो मेरी एक तरीके से डिमोशन है। फिर बताइए आगे की जर्नी कैसे हुई यूट्यूब पे?
नहीं, मुझे ऐसा नहीं लगता। सबसे पहले तो मैं फर्स्ट जो पहले बात करी थी उसको ज़रूर मैं एक चीज़ कहूँ कि बिल्कुल ऐसा है कि जो भी अगर कोई कंप्लेन करता है, जैसे आप कह रहे हैं, तो बिल्कुल वो बिल्कुल जेन्युइन कंप्लेन होनी चाहिए, ऐसी नहीं कि कोई ऐसे ही किसी को तंग करने के लिए कर दे। लेकिन मैंने साथ साथ फुल एविडेंस दिए थे उनको और इसीलिए उन उन साहब को जो कि फॉरेनर थे उनको पाकिस्तान से निकाला गया और यानी उनकी अपनी जो कंपनी थी उसी ने निकाला, बल्कि एम्बेसडर बेचारे मुझसे माफिया मांगते रहते थे, तो मैं कहा सर इसमें आपकी क्या गलती है। लेकिन ये ज़रूर है कि हमारे अभी भी ऐसा माहौल है कि जहाँ पर फीमेल्स अगर बाहर काम के लिए निकलती हैं तो उनको परेशान किया जाता है, जो कि नहीं होना चाहिए। उसके बाद सर मैं कोविड जब हुआ तो फिर मैंने जो है कोविड का तो खैर बहाना था, उससे पहले ही इमरान खान साहब को कुछ नहीं कहें और इसको कुछ ना कहें और उसको कुछ ना कहें का सिलसिला चल रहा था, तो आ, मैं फिर चैनल मैंने छोड़ दिया था और मैं घर बैठी थी। तो आ, फिर उसके बाद दोस्त मेरे आए, बहुत से ऐसे मेरे आ, दोस्त हैं जिनको मैं अगर कह दूं कि मेरे दोस्त हैं, मेरी मदर कहा करती थी कि ये तो अगर मतलब इसे कोई अच्छा लगता है, यानी एक्सट्रीमिस्ट कहती नहीं हूँ मुझे, कि अगर इसको कोई अच्छा लगता है तो इतना अच्छा लगता है कि ये उसके लिए जान भी दे दे, और अगर कोई नहीं लगता अच्छा तो बस फिर ये बिल्कुल काउंट भी नहीं करती उसको कि ये कि ये मतलब ये है भी कोई। तो मेरे साथ बिल्कुल ऐसा ही है और आ, मैं बड़ी लकी हूँ कि मुझे बहुत अच्छे दोस्त मिले, बहुत सपोर्टिव फ्रेंड्स मिले। और जब मैं घर पे थी और यानी ये कोविड वगैरह चल रहा था, चैनल भी छोड़ दिया था, तो ऐसे टाइम में जो है वो आ, सबसे पहले मेरे इंडियन दोस्त ही आगे बढ़े और उन्होंने मुझे कहा कि खाली बैठी हुई हो, उसके बजाय यूट्यूब चैनल क्यों नहीं ज्वाइन कर लेती, तो या यूट्यूब चैनल क्यों नहीं लॉन्च कर लेती। वैसे मुझे ऐसा कभी नहीं लगा कि ये कोई डिमोशन है कि जी अगर आप जो है वो पहले टीवी करते रहे, अब अगर आप यूट्यूब पे आ गए तो कोई आपका कोई आप गिर गए, किसी स्टैंडर्ड से गिर गए या कुछ हो गया, ऐसा कुछ नहीं है। इसलिए कि यूट्यूब चैनल्स और ये सोशल मीडिया भी अब इतना ही एक्टिव है और इतना ही इम्पोर्टेंट है जितना मेन स्ट्रीम मीडिया है, बल्कि शायद उससे भी ज़्यादा है आजकल। तो आ, उस वक्त आ, जो है वो मैं टीवी चैनल्स पे ही सिर्फ जाया करती थी, इंडियन टीवी चैनल पे जा रही थी एज अ गेस्ट, कई चैनल्स पे जाना शुरू किया था। और फिर जैसे मैंने कहा कि मेरे इंडियन दोस्त आए आगे, और जिसमें सबसे पहले मैं नाम लेना चाहूँगी वैभव सिंह का। और मैं हमेशा, मेरे ख्याल है कि जब तक मेरी सांस चल रही है मैं शायद वैभव की थैंकफुल रहूँगी कि वैभव ने मुझे यूट्यूब चैनल जो है उसको बताया कि कैसे बनाते हैं, कैसे चलाते हैं। इवन एक एक चीज़ जो इस वक्त अगर मैं कुछ कर पा रही हूँ तो I am thankful to to Vaibhav Singh. और उन्होंने यानी वो मैं समटाइम पता है मुझे शर्म भी आती थी कि यार वो कहेंगे बिल्कुल ही ढक्कन नहीं है ना, इसको कुछ भी नहीं आता। तो मुझे कहने लगे कि वीडियो मैंने लगा दिया, मैंने थंबनेल लगाया नहीं, मुझे पता ही नहीं थंबनेल भी कोई होता है। तो मुझे कहने लगे कि अ, अर्जुन ऐसा करना ना थंबनेल लगा देना। मैंने कहा अच्छा ठीक है। अच्छा अब मुझे इतनी एम्बैरेसमेंट हुई ना कि मुझसे ये भी नहीं पूछा गया कि थंबनेल क्या होता है। तो मैंने ना फिर गूगल किया ना तो मुझे पता लगा थंबनेल का थैंक गॉड मैंने पूछ नहीं लिया, वो क्या कहता है कि यार अजीब है। तो फिर इस तरीके से फिर मैंने जो है वो थंबनेल जो है वो बनाने का थोड़ा मतलब ट्राई मारी और उस तरह से करके, लेकिन खैर वैभव ने मुझे हर चीज़ का एक एक चीज़ जिसे कहते हैं ना <laughs> ज़ीरो से स्टार्ट लें और कहाँ तक जाएं, तो वो मुझे वैभव ने बताई और उन्होंने मेरी बहुत मदद की यूट्यूब चैनल को लॉन्च करने में, चलाने में। इवन जब शुरू में एक तो हम लोग जब गूगल बनाते हैं, जीमेल बनाते हैं, तो ऑटोमेटिकली आपको पता है कि जनरेट हो जाता है चैनल। तो पता नहीं शायद मेरे इंडियन टीवी शोज की वजह से या किस वजह से कुछ 370 के करीब लोग आ गए थे जो मुझे पता ही नहीं था। और मैंने कहा यार थ्री सेवेंटी से क्या होगा, मतलब अब कौन आएगा देखने के लिए। खैर थोड़ी सोलो वोलो वीडियोस बना के टेढ़ी मेढ़ी वो अपलोड करनी शुरू की। फिर आ, उसके बाद आ, दो लोग सबसे पहले आए मेरे चैनल को, जिसे कहते हैं ना कि सहारा देने के लिए, और उन दोनों की मैं बहुत थैंकफुल हूँ। एक तो आपको नाम बताया ही मैंने वैभव का, और दूसरे थे मेजर गौरव आर्या। और उस वक्त मेजर गौरव आए और उन्होंने फिर वीकली शो में आना शुरू किया और ऑफ कोर्स मेजर साहब की वजह से मेरा चैनल जैसा कहते हैं कि जो शायद एक साल में जहाँ पहुँचता वो शायद तीन चार मंथ्स में ही वहाँ पे वो चैनल पहुँच गया। और उसके बाद कई दूसरे लोग भी आए और बहुत लोगों ने जो है वो मदद की। अब अगर आप कहें तो मैं बताऊं कि यूट्यूब के बाद क्या हुआ। तो अच्छा, यूट्यूब आ गया और आ, मुझे आ, बिल्कुल भी आ, जैसे मैंने कहा ना कि एक तो आ, मैं एक ही आ, बेटी थी और बहुत ज़्यादा लाड में, जैसे ना मैं बहुत स्पॉइल्ड चाइल्ड हूँ, वैसे मैं साफ बता रही हूँ।
बिल्कुल।
तो अभी तक मैं मतलब मुझे चॉकलेट्स खानी है और मुझे ये लेना है और मुझे वो लेना है, वो वाली टाइप की हूँ। तो आ, मुझे मतलब टफ टाइम इस तरह का टफ टाइम के कोई बुरा भला कह रहा है वो मैंने नहीं देखा, फाइनेंशियली शायद मैंने देखा हो। तो उसके बाद जब चैनल थोड़ा चलने लगा तो फिर कुछ लोग ऐसे भी आए, अब पता नहीं उनकी अपना कोई माइंडसेट होगा, अपनी कोई होगी, जो बहुत ज़्यादा मुझसे एस्टैब्लिश चैनल्स थे, जिनके जिनके चैनल का ये बहुत आगे थे, और उन, उनको यानी उन मेरे चैनल पे भी आए वो एक एक दो बार, और ऐसा था कि मैं सोच भी नहीं सकती थी, लेकिन खैर उन्होंने जो है वो आ, मेरे अगेंस्ट बोलना शुरू कर दिया और उन्होंने कहा जी ये तो आईएसआई की लगती है और ये इसको कुछ होता क्यों नहीं है वगैरह, बड़ा बड़ी कुछ बातें की उन्होंने जो बिल्कुल जैसे कहते हैं ना कि मैं इमेजिन भी नहीं कर सकती थी। अच्छा, आप लोगों की अभी एक प्रॉब्लम है, अगर कोई ना बोले तो कहते हैं ये आईएसआई का है इसीलिए डिक्टेशन लेकर आया हुआ है, और अगर कोई बोलता है तो कहते हैं ये आईएसआई का है क्योंकि ये बोले जा रहा है, तो इसको कुछ हो रहा नहीं है।
<laughs>
मतलब आप लोग चाहते हैं क्या है, पहले तो ये बता देंगे, अगर हम लोग करें तो क्या करें। तो उसके बाद बहुत लोगों ने बुरा भला कहा, बहुत से गेस्ट जो थे उन्होंने आना भी छोड़ दिया।
हम्म।
In fact in fact Indian guest जो थे उनमें से बहुत बहुत से ऐसे थे जिन्होंने आना छोड़ दिया। बहुत से ने ट्विटर के ऊपर लिखा कि हम पाकिस्तानी चैनल्स पे नहीं जाएंगे, और कई लोगों को दूसरे लोगों को भी टैग किया। और उसके बाद यूट्यूब पे भी बेतहाशा लोगों ने मुझे गालियां दी, इवन मेरे पेरेंट्स को बुरा भला कहा। वो सब देखने की मुझे आदत नहीं थी। मैं एक्सेप्ट करूंगी कि मैं उस वक्त बहुत परेशान हो गई थी कि ये क्या हो रहा है मेरे साथ, क्योंकि मैंने कुछ गलत नहीं किया, मैंने कोई गलत बात नहीं की, मैं एक सीधे साधे तरीके से अपना यूट्यूब चैनल चला रही हूँ, मैं एक बात कर रही हूँ जो मुझे ठीक लगती है वो मैं वही बोल रही हूँ। उसके ऊपर मुझे इतना बुरा भला कहा जा रहा है कि ये कैसे बोल लेती है, ये कैसे कह देती है। तो इस तरह की चीजें जब होती है ना तो आप ऑब्वियसली शुरू में मैं ये नहीं कहूंगी कि आप किसी के साथ भी हो तो वो नहीं घबराएगा, मैं भी घबरा गई थी, मैं कहा पता नहीं क्या हो रहा है। मैंने कमेंट सेक्शन बंद कर दिया, मेरे यूट्यूब चैनल का कमेंट सेक्शन मैंने टू वीक्स के लिए बंद कर दिया। मुझसे वो कमेंट्स पढ़े नहीं जाते थे, मेरी कुछ समझ में नहीं आता था कि क्या हो रहा है मेरे साथ। और उसके बाद जो है वो मुझे बल्कि इंडियंस ने ही कमेंट्स में जाके कमेंट सेक्शन में जो या और कहीं समझ लीजिए जैसे ट्विटर पे या फेसबुक पे ऐसे लोगों ने लिखना शुरू किया कि आरज़ू जी आप डरिए मत, आप ये कमेंट सेक्शन खोल दीजिए और लिखने दीजिए जिसको जो लिखना है। तो टू वीक्स के बाद जो है मैंने वो कमेंट सेक्शन जो था वो ओपन कर दिया। अच्छा, लेकिन इस बीच में ये ज़रूर था कि ये कोई तीन या चार महीने सिलसिला चला था, इसमें मैंने काम करना नहीं छोड़ा था। तो जो लोग मुझे देख रहे हैं मैं उनसे ही ज़रूर कहूँगी कि अगर कोई मुश्किल बात आती है लाइफ में तो आप काम करना ना छोड़ें, बाकी ठीक है उस चीज़ को अपने हिसाब से डील करें, जो करना है करें, लेकिन काम करना ना छोड़ें। तो मैंने काम करना नहीं छोड़ा और मैं वीडियोस जैसे बना रही थी मैं उसी तरह से बनाती रही, साथ साथ मैं ये सब कुछ भी सहती।
अच्छा तो
जी।
अब आप कमेंट पढ़ती हैं? <laughs>
हाँ, मैं कमेंट पढ़ती हूँ, मैं अब अब भी मैं कमेंट्स पढ़ती हूँ, मैं हर दूसरे तीसरे दिन कमेंट्स पढ़ती हूँ, कुछ कमेंट्स को रिप्लाई भी करती हूँ, ईमेल भी है, ईमेल भी ईमेल भी देखती हूँ और ईमेल पे भी रिप्लाई करती हूँ डेफिनेटली। लेकिन उस वक्त ज़ाहिर अब इस किस्म के कमेंट्स तो नहीं आते, कम आते आते हैं, अभी भी आते हैं, कुछ आते हैं डेफिनेटली, ख़त्म तो नहीं हुए। और इस किस्म का मुझे फेस करना पड़ा और बहुत टफ टाइम था, और जिन्होंने दिया जिन्होंने टफ टाइम दिया मैं उनका भी शुक्रिया अदा करूंगी, बल्कि कभी मुझे लाइफ में वो मिले तो मैं उनके पाँव भी छूऊंगी, क्योंकि उनकी वजह से आज मैं इतनी मजबूत हूँ कि मैं अब हर चीज़ को फेस कर सकती हूँ। शायद उससे पहले मैं नहीं कर सकती थी, लेकिन अब अगर मेरे सामने जो है वो हमारे आर्मी चीफ भी खड़े होकर कुछ बोले तो मैं कहूंगी निकल इधर से। तो <laughs> मैंने कहा।
मुझे लगता है ये एडिट करना पड़ेगा।
तो उन्होंने इतना इतना ज़्यादा जो है ना वो बहादुर कर दिया है। लेकिन ये ज़रूर है कि बहुत टफ टाइम दिया, बहुत टफ टाइम दिया कि लेकिन उस वजह से ही मेरे ख्याल है कि ये मजबूती भी आई है मेरे अंदर जो इस वक्त दिखती है कि बहुत से लोग कहते हैं कि आप खुल के बोल लेती हैं। फिर आए मौलाना साहब का एपिसोड आया उसके बाद और एक मौलाना साहब के साथ इंटरव्यू किया, उस वो बड़ा वायरल हुआ और उसके बाद तरह तरह की थ्रेट्स आती रही, अभी भी आती रहती हैं कि तो रिलीजन को की बात करती है, ये बेकार बात करती है, इस तरह की कई चीज़ें जो हैं वो लोगों ने कही और अभी भी कहते रहते हैं। लेकिन साथ ही साथ आप ये भी है कि जिस वक्त आप मुश्किल में होते हैं, जिस वक्त आप किसी बड़े सख्त किस्म की प्रॉब्लम में आ जाते हैं, उस वक्त आपको पता लगता है कि आपके असल में दोस्त कौन है और आपके दोस्त कौन नहीं है जिन्हें आप सोच रहे हैं कि शायद ये आ, मेरे हक में खड़े होंगे या शायद ये मुझे सपोर्ट करेंगे। तो उस वक्त आपको पता लगता है कि कौन आपको सपोर्ट कर रहा है और कौन आपको सपोर्ट नहीं कर रहा, किसको मजा आ रहा है आपके क्या आपकी हालत देखकर। तो ऐसे कई लोग आ, मेरे सामने आए जो कि उस वक्त मेरे साथ खड़े हुए और आ, मैं आज भी जैसे कहते हैं ना कि आ, वो जैसे ज्यादा ज्यादा क्या बोल सकते हैं कि अगर वो मेरी किडनी भी मांगे तो मैं उनको अपनी दे दूं कि वो लोग मेरे साथ खड़े रहे। उनमें मेजर गौरव आर्या थे, उनमें डॉक्टर अजहर असलम थे, उनमें रोहित शर्मा थे, उनमें कर्नल दानवीर थे और ये लोग जो हैं मतलब इतना कुछ सुनने के बाद भी ये लोग कहते थे कि नहीं आ, हमें तुम्हारे ऊपर ट्रस्ट है। इवन उन दिनों मेजर गौरव नहीं आ रहे थे शो पे, तो मैंने एक दिन उनको कहा कि आपको क्या लगता है कि मैं आईएसआई की हूँ जो आप नहीं आ रहे? वो मुझे कहते हैं तू क्या बात कर रही हो, कहते हैं कि भाई हम वो हैं बासमती चावल हैं, हम ऐसे ऐसे करके कोई एग्जाम्पल दी उन्होंने मुझे और कहने लगे नहीं हरगिज ये बात नहीं है और इन लोगों को बोलने दीजिए, इनके बोलने से कुछ नहीं होता। लेकिन फिर उसके बाद कुछ टाइम तक मेजर साहब नहीं आए थे, लेकिन खैर वो उनके अपने रीजंस थे, वो अपने चैनल वगैरह को लॉन्च कर रहे थे, कुछ कर रहे थे। उसके बाद वो आए दोबारा और फिर एक साल उन्होंने शोज किए पाकिस्तानी यूट्यूबर्स के साथ। फिर आजकल वो फिर नहीं आ रहे, फिर वो अपना चाणक्य फोरम को कर रहे हैं। इसी तरह से रोहित शर्मा थे, रोहित भी हमेशा अरे यार छोड़ो कुछ नहीं, ऐसे बोलने दो लोगों को, तो इस किस्म के थे। और डॉक्टर अजहर असलम एक हमारे हैं पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं, बहुत अच्छे दो, दोस्त हैं वो मेरे, समझे फैमिली मेंबर जैसे हैं। तो उन्होंने कि नहीं कोई नहीं, डरो मत, कुछ नहीं होता, सब ठीक हो जाएगा। मुझे लगता था कुछ ठीक नहीं होगा, लेकिन इन सबको लगता था सब ठीक हो जाएगा। इसी तरीके से कर्नल दानवीर थे, उन्होंने बहुत हौसला दिया and I am so much thankful to all of them. और मैं बहुत रिलीजियस नहीं हूँ, मैं नमाज वगैरह नहीं पढ़ती, मैं खुल्लम खुल्ला करती हूँ, मतलब नमाज पढ़ती हूँ रमजान रमजान में थोड़ा बहुत पढ़ लिया, उसके अलावा जैसे एक रेगुलर बेसिस पे जो होते हैं मैं नहीं पढ़ती, लेकिन मैं दुआ बहुत पढ़ती हूँ, मुझे दुआ की बहुत आदत है। तो मैं यकीन करें जिस जिसका भी मैंने नाम लिया ना, इन सबके लिए मैं दुआ करती हूँ कि बस ये लोग खुश रहें, आराम से रहें और कभी कोई प्रॉब्लम इनकी लाइफ में ना आए और जो ये लोग चाहते हैं हर खुशी इन लोगों को मिले। क्योंकि इन लोगों ने अभिषेक जी उस वक्त मेरे साथ खड़े थे जब ऑलमोस्ट सब छोड़ के चले गए थे। मेरे पास गेस्ट भी नहीं आते थे मुझे और चलो गेस्ट नहीं आ रहे नहीं आ रहे, मुझे इतनी गालियाँ कि मैं बता नहीं सकती मुझे क्या नहीं कहा। मेरे पेरेंट्स को आप सोचें जिनके आपके पेरेंट्स मतलब नहीं है इस दुनिया में, उनको इस कदर का बुरा भला कि कोई हद नहीं। तो वो इतनी तो मैंने कभी लाइफ में गालियाँ नहीं सुनी जो मुझे उस वक्त सुननी पड़ गई और ऑल thanks to वो एक साहब जो थे जिनकी वजह से और मुझे नहीं पता उनको मुझसे क्या इतना प्रॉब्लम आ गई थी, क्या खतरा हो गया था, क्या डर बैठ गया था कि उन्होंने जो है वो बस मेरी ऐसी तैसी करके जैसे कहते हैं ना रख दी थी। और लेकिन फिर भी मैं समझती हूँ मैं ढीठ भी बहुत हूँ, क्योंकि अगर ये किसी और के साथ हुआ होता ना जो इन्होंने मेरे साथ किया था तो मेरे ख्याल है वो शायद फिफ्टी परसेंट भी ना सह पाती। लेकिन मैं वो मुझे लगता तो नहीं था कि मैं इतनी ढीठ हूँ, लेकिन मुझे अंदाजा हुआ इस, इस सारे इंसिडेंट के बाद कि नहीं मैं बहुत ढीठ हूँ, लेकिन मैं सह गई। वरना मुझे कभी कभी ऐसा होता था कि मैं सोचती थी यार कसम से इतनी गालियां पड़ने से बेटर है कि मेरा दिल बंद हो जाए और मैं चली जाऊँ, इतनी तंग आ गई थी। लेकिन लेकिन होता है, लेकिन ये कि वही मैं बता रही हूँ कि आपको मजबूत रहना होता है, क्योंकि लोग तो यही चाहेंगे कि आपको नुकसान हो जाए या मर जाएं या आपका कोई और नुकसान हो जाए, लेकिन अपने आप को स्ट्रांगली लेके चलना पड़ता है, जो कि बाद में बात करना बहुत आसान है जो मैं अब कर रही हूँ, लेकिन उस वक्त जब गुजर रही होती है ना <laughs> उस वक्त बात करना बहुत मुश्किल होता है।
अरे नहीं। अच्छा, अब हम अपना आखिरी क्वेश्चन पूछेंगे आपसे और बहुत बहुत धन्यवाद आपने इतना खुल के और इतनी प्रेरणादायक बातें की हैं। हमें मुझे पूरा यकीन है कि आपको सुनने वाली जो पत्रकार होंगे, स्पेशली फीमेल जर्नलिस्ट जो होंगी, they will take a lot of courage और यदि वो ऐसा कुछ फेस कर रही हैं <clears throat> तो वो डरेंगी नहीं, वो डिटर नहीं होंगी, वो उसका सामना करेंगी। Arzoo ji भी आपके सामने हैं, वो आज इतना बड़ा नाम है लेकिन उन्होंने भी फेस किया, सबके साथ होता है, आप अकेली नहीं हैं जिसके साथ ऐसा हो रहा है, इसलिए कभी भी सेल्फ ब्लेम ना करें, विक्टिम ब्लेमिंग ना करें, अपने आप को कमज़ोर ना समझें और डरे नहीं। तो Arzoo ji एक लास्ट बात करूंगा आपसे। अक्सर ये पूछा जाता है कि भारत में जो ये एक आजकल एक परसेप्शन है कि सारे के सारे जो पाकिस्तानी हैं वो भारत के मुखालिफ हैं, वो भारत के दुश्मन हैं और कोई नहीं ऐसा पाकिस्तान में जो इंडिया के लिए अच्छा सोचता हो या इंडिया के लिए किसी भी तरीके का सॉफ्ट कॉर्नर रखता हो। इस बात में आपको कितना सच्चाई लगता है? और ये भी आप आप जब अपना इस क्वेश्चन का जवाब दें तो ये जरूर बताइएगा कि आपका क्या संदेश होगा, क्या पैगाम आप देंगी दोनों देश के लोगों को, क्योंकि अभी आपको पता है हमने एक शो भी किया था कि भारत की जो पार्लियामेंट्री पैनल है उन्होंने भी ये कहा है कि पीपल टू पीपल कांटेक्ट को बढ़ाया जाए और उसको ट्रेड को भी फैसिलिटेट किया जाए। हम दोनों एक तरीके से ट्रेड ही कर रहे हैं because this will generate some sort of revenue, whatever little it is, but it will generate some sort of uh, revenue, even though insignificant. जी Arzoo ji बताएं।
देखिए, अगर अ, मैं अपनी बात ना करके वैसे एक बात अ, करूँगी क्योंकि मेरे घर मेरे तो घर का माहौल और तरह का था। मैं तो जैसे बताया कि मेरे पेरेंट्स दोनों जो थे वो इंडिया से ही माइग्रेट करके आए थे और उन मेरे पेरेंट्स के दिल में ऐसी कोई नफ़रत या कुछ नहीं थी। ज़ाहिर है वो खुद बच्चे थे जब वो आए थे और वो काफ़ी हद तक मेरे फादर तो बहुत हद तक जो है वो मिस किया करते थे अपना वो कड़ा जो टाउन है वहाँ पे इलाहाबाद के पास कहीं।
हाँ हाँ इलाहाबाद के बगल में है।
जी, जी।
प्रताप
तो वहाँ से बिल्कुल, तो वो अक्सर वो कड़वी इलाहाबादी और इस किस्म की भी मतलब <laughs> हमारे यहाँ बोली जाता था। तो अ, लेकिन ये कि बाकी लोग अगर मैं पाकिस्तान की बात करूँ, पाकिस्तान के लोगों की बात करूँ तो 5 साल पहले तक मैं कह सकती हूँ कि अ, बहुत नेगेटिव बात की जाती थी, बहुत नेगेटिव सोचा जाता था। आपके प्राइम मिनिस्टर मोदी जी के बारे में भी बहुत नेगेटिव बातें की जाती थी, समझा जाता था कि गुजरात को लेकर ख़ास तौर पे अ, उनके लिए जो है इस किस्म के कमेंट्स या इस किस्म की बातें की जाती थी कि जिससे लगता था कि बहुत ज़ुल्म हुआ है, बड़ा ज़ुल्म किया है या जो भी कह लें। इस किस्म की बातें होती थी, लेकिन ये मैं पाँच साल पहले की बता रही हूँ। उसके बाद आहिस्ता-आहिस्ता करके लोगों को ये बात समझ में आनी शुरू हुई, जब लोगों ने इंडियन चैनल्स देखने शुरू किए, जब लोगों ने जो है वो सोशल मीडिया पे लोगों से बात की या किसी भी तरह से आपस में हिंदुस्तानी पाकिस्तानी आपस में बात करने लगे, जैसे मैं और आप कर रहे हैं। तो ये जो एक गलत इम्प्रेशन था वो काफ़ी हद तक कम हुआ है और अब तो लोग काफ़ी तारीफ़ करते हैं। ज़ाहिर है इंडिया की इकोनॉमी की भी, इंडिया की फॉरेन पॉलिसी की भी, जैसे आप लोगों की इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी है उसकी तारीफ़ की जाती है, एग्जाम्पल्स दी जाती हैं, आपके प्राइम मिनिस्टर की एग्जाम्पल पॉजिटिव तरीके से दी जाती है। और जैसे इमरान खान ने भी कहा।
जी सॉरी इंटरनेट चला गया था मेरा। जी बताएँ।
नहीं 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 कोई बात नहीं, वो तो आप एडिट कर लेंगे ना।
एडिट करना मुझे आता नहीं है बट मैं सीखूँगा आज रात को।
अच्छा, अगर ना हो तो आप मुझे भेज दिएगा फ़ाइल ना, अभी डाउनलोड करके ना मुझे भेज दिएगा, मैं आपको करके उसी वक्त अभी के अभी भेज दूँगी वापस।
डन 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 ठीक है अच्छा ठीक है डन ठीक है डन।
ठीक है।
हाँ जी आप बता रही थी कुछ बोले।
हाँ, तो मैं आपको यही बता रही थी कि वो उसमें आ, फिर अब अब ये हुआ है कि पाँच साल के बाद जो है अब जो पहले पाँच साल थे उससे आगे का टाइम जो है उसमें आपकी इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी थी, आपके यहाँ का जो है जिसे कहना चाहिए कि आपके यहाँ इकोनॉमी आपकी बहुत बेहतर हुई है, अब सबको ये भी पता है कि एजुकेशन सिस्टम अच्छा है। फिर मोदी जी के बारे में कई तरह की जो बातें थी वो वो सब जो है वो अब आहिस्ता आहिस्ता करके लोगों को समझ में आया कि क्या था। अगर गुजरात की कोई बात की थी तो लोगों को पता है कि पूरे केसेस चले थे उसमें से वो निकल आए थे और ऐसी कोई बात नहीं थी, तो वो वो भी दंगों का भी लोगों को पता है। फिर उसके साथ जो हमारे यहाँ तरह तरह की जो हम देखते हैं कि डिफरेंट कंट्रीज में से जो अवार्ड्स मिले इस्लामिक कंट्री के, तो वो भी लोग देख रहे हैं। इवन इमरान खान ने कई बार तारीफ की कि जी मोदी जी के ऊपर करप्शन का केस नहीं है। तोशाखाना की बात की गई, तोशाखाना के जो गिफ्ट्स उन्होंने गर्ल्स एजुकेशन में लगाए थे। और फिर एक एक जो मैं कह रही थी ना कि पीपल टू पीपल कांटेक्ट, जैसे मैं और आप बात कर रहे हैं, ऐसे बहुत से लोग निकल के बात कर रहे हैं, यूट्यूब पे बात कर रहे हैं, सोशल मीडिया पे बात कर रहे हैं, उससे भी बहुत सी गलतफहमियां जो हैं वो दूर होती हैं। कई लोग पाकिस्तान के बारे में जो सोचते हैं तो उनको पता चलता है कि पाकिस्तान में असल में क्या है। और यही चीज़ जो है वो आपकी तरफ भी है कि आपकी तरफ जो लोग हैं वो पाकिस्तान के बारे में जानते हैं और हम लोग हिंदुस्तान के बारे में कई चीज़ें जान गए। तो इससे मेरा ख्याल है कि कुछ पहले के मुकाबले में अब लोग नेगेटिव कम सोचते हैं, टर्म्स बेहतर किए जा सकते हैं और अगर कोशिश की जाए, सिंसियरली कोशिश की जाए तो।
अच्छा, एक दिल की बात मैं आपसे पूछूं, मतलब ये कि क्या देखती हैं, क्या ये जो रेडिकलाइजेशन है समाज में इतना हो चुका है, ये जो इंडिया नफरत है वो इतनी हो चुकी है कि अब इसको ठीक करने में 150 साल लग जाएंगे, आपको क्या लगता है?
नहीं, मुझे ऐसा नहीं लगता। मुझे नहीं लगता कि इंडिया से कोई इतनी नफरत है कि 150 साल लग जाएंगे। अभी कुछ सालों पहले तक तो हमारे यहाँ के इस्लामाबाद के जो शॉपिंग मॉल्स हैं और वहाँ पे जो सिनेमाज हैं उसमें इंडियन मूवीज तक लगा करती थी और बड़े लोग खुशी खुशी जाते थे। हाँ, हम लोग पाकिस्तानी मूवीज देखने के लिए नहीं जाते, लेकिन इंडियन मूवीज देखने के लिए जाया करते थे। बहुत से लोगों को उससे जॉब भी मिल गई थी, रोजगार हो गया था। तो अगर इतनी नफरत होती होती तो लोग देखने के लिए नहीं जा सकते थे। पाकिस्तानी मूवीज देखने के लिए तो बड़ी मुश्किल से कोई जाता है। बल्कि हमारे एक शो आया करता था टीवी पे, तो उनमें एक आर्टिस्ट थे, उन्होंने दूसरे से कहा कि जी पाकिस्तानी, और फिल्म डायरेक्टर थे, पाकिस्तानी फिल्म डायरेक्टर को कहा कि जी पाकिस्तानी फिल्म देखने के लिए कोई तैयार नहीं, आप किसी के साथ नहीं देख सकते। तो वो कहने लगे क्यों, ऐसी क्या बात होती है, हमारी तो बड़ी साफ सुथरी फिल्में होती हैं। वो कहने लगे नहीं, कोई तैयार नहीं होता। तो ये बात होती है। <laughs> तो हमारे यहाँ भी ऐसा ही है कि कोई पाकिस्तानी मूवीज देखने के लिए तैयार नहीं होता, लेकिन अगर इंडियन मूवी लगी हो, मैंने खुद कई फिल्में जो है वो यहाँ पे आमिर खान की तलाश एक मूवी आई थी, तो वो यहाँ सिनेमा में लगी थी, वो वो मैंने स्पेशली जाके सिनेमा में देखी थी। और कई मूवीज जो है वो आ चुकी हैं, पाकिस्तान में लग चुकी हैं। ये तो अभी कुछ साल पहले से ये हुआ कि एक बार फिर जो है वो टेंशन बढ़ी और सिनेमाज में कहा गया कि जी इंडियन मूवीज नहीं लग सकती, वरना आप अगर चेक करें तो दूसरी बड़ी मार्केट इंडिया के बाद दूसरी बड़ी मार्केट एशिया में पाकिस्तान था जिस वक्त मूवीज आ रही थी, क्योंकि हम लोग तो बहुत ज्यादा एडिक्ट हैं, हम तो अभी भी यूट्यूब पे और कहाँ कहाँ जाके जो है वो नई पुरानी सारी मूवीज देख रहे होते हैं। तो इसलिए मेरा मुझे नहीं लगता कि 150 साल लगेंगे। जिस वक्त इस्टेब्लिशमेंट हमारी चाहेगी, हमारी फौज जिस वक्त चाहेगी कि जी अब हमें टर्म्स बेहतर करने हैं, हमें मतलब उसके अलावा कोई और हमारे पास रास्ता नहीं है, फिर ये खुद ही कोई रास्ता ऐसा निकाल लेंगे जिससे टर्म्स बेहतर हो जाएंगे और फिर आप देखेंगे कि सब कुछ ठीक चल रहा है। अब कितने टाइम के लिए ठीक चल रहा है वो पता नहीं, क्योंकि हर थोड़े दिन बाद कुछ ना कुछ तो होता रहेगा, लेकिन एक एक लंबा पीरियड या शॉर्ट पीरियड ऐसा भी आने आ सकता है जिसमें दोनों कंट्रीज आपस में ट्रेड भी करें, बातचीत भी करें और जितने शिकायतें विकायतें हैं वो भी जो है वो दूर होती हुई दिखेंगी। ज़ाहिर है पाकिस्तान को इसके लिए ज़्यादा सीरियसली काम करना होगा, इससे तो इनकार नहीं किया जा सकता।
Thank you that was a very positive note good to hear that अब आप अगर कुछ uh, एक मिनट में कुछ कहना चाहें हमारे आपके जो व्यूअर्स हैं उनके लिए तो the floor is yours.
बस मैं यही कहना चाहूँगी कि सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया अभिषेक जी कि आपने इनवाइट किया और आ, वो भी इस तरह से कि पूरा हमने कोई पॉलिटिकल बात कोई नहीं की है ख़ास और आ, लेकिन ये ज़रूर है कि चाहे वो हिंदुस्तान की फ़ीमेल जर्नलिस्ट हो या पाकिस्तान की फ़ीमेल जर्नलिस्ट हो, मैं सबसे यही कहना चाहूँगी कि आपने कभी भी डरना नहीं है। अगर कोई डराए भी तो आपने डरना नहीं है और उसके बाद जो है अपना काम करते ना अगर आप ईमानदारी से अपना काम कर रहे हैं और किसी दूसरे को तकलीफ़ नहीं दे रहे तो मेरा ख्याल है कि वो टाइम एक प्रॉब्लम का जो आता है वो निकल जाता है, सिर्फ़ उसको थोड़ा-सा हैंडल करने की ज़रूरत होती है। बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में क्योंकि मैं देखती हूँ फीमेल्स अक्सर चली जाती हैं तो वो डिप्रेशन में जाने की ज़रूरत नहीं है। बाकी ये कि अगर कोई आपके पीछे पड़ गया है, मैं मतलब प्रोफेशनली कह रही हूँ कि अगर कोई आप यूट्यूब कर रहे हैं या टीवी शो कर रहे हैं या कुछ कर रहे हैं और प्रोफेशनली कोई आपको परेशान कर रहा है तो इसका साफ मतलब ये कि आप उससे बेहतर काम कर रहे हैं और यही चीज़ शायद दूसरों को परेशान करती है, तो बस उनको फिर परेशान करते रहिए और अपने काम को बेहतर कीजिए। Thank you sir.
Thank you so much. मैं ये आप Arzoo ji को शुक्रिया अदा करूँगा, धन्यवाद अदा करूँगा कि मेरी माता जी उनका अभी कुछ दिन पहले देहावसान हो गया, उनकी उनका उनकी उनकी वो मृत्यु हो गई। तो मेरी माता जी एक बहुत बहादुर महिला थी। वो तब उन्होंने नौकरी करना शुरू किया था 1976 में, तब शायद उतना आसान नहीं होता था। मेरे पिताजी ने भी उनका सपोर्ट किया, वो रेलवे में एक क्लर्क के रूप में ज्वाइन की थी और वो बताती थी कि कैसे उनको फब्तियाँ सुननी पड़ती थी, लोगों को विश्वास नहीं होता था कि एक लड़कियाँ एक लड़की भी आके काम कर सकती थी और 100-150 मर्दों के बीच में दो ही औरतें थी। मेरी मम्मी बताती थी कि वो लोग काम करती थी, बट वो डरी नहीं, वो इंटिमिडेट नहीं हुई। और उसके बाद ये हुआ कि वो दो औरतें जो थी उस पूरे यूनिवर्स उस पूरे रेलवे ऑफिस में, वो बाकी लोगों को डराने लगी, इतना ज़्यादा उन्होंने अपना कंट्रोल कर लिया था। सो, मैं वही कहूँगा कि वुमेन कहीं से भी कमज़ोर नहीं होती, वो फिजिकली ज़रूर कमज़ोर हो सकती है, लेकिन मेंटली और बाकी सब चीज़ों में वो जितनी स्ट्रांग होती है वो एक आदमी सोच भी नहीं सकता। तो मैं Arzoo ji से भी उतना ही प्रभावित हूँ कि वो ऐसी बातें कह देती हैं, इतनी बेबाकी से कहती हैं, जो शायद एक नॉर्मल लड़की सोच नहीं सकती, एक नॉर्मल लड़का भी नहीं सोच सकता। तो इनकी बहादुरी में मुझे अपनी कहीं ना कहीं फैमिली की झलक दिखती है और इनका जो अंदाज़ बयां है, खासकर इनका जो भेजा फ्राई, वो it stands out. मैं इनके भेजा फ्राई का बहुत बड़ा फैन हूँ। It never fries my भेजा but it simply enthralls me. So आपके भेजा फ्राई को ऐसे ही कंटिन्यू रखिएगा, हम जैसे लोग उससे बहुत रिफ्रेश होते हैं, बहुत इंजॉय करते हैं और it's really It's really a good show. Thank you so much Arzoo ji, आप मेरे पास आई और इतना समय आपने दिया, इसके लिए मैं आपका तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ।
Thank you.
I am obliged. Thank you so so much. नमस्ते, खुदा हाफ़िज़।
Thank you sir. Thank you, thank you so much sir. बस जाते-जाते ये कहूँगी कि अ, इन सब बहादुरी में जो है वो मेरे फ़ादर का बहुत हाथ है और मेरे ख़्याल है कि अगर घर के लोग अ, पेरेंट्स और अगर भाई हों तो अगर वो सपोर्ट करें, जो कि मेरे भाई बहुत सपोर्टिव हैं, तो मेरे ख़्याल से फिर लड़कियाँ बढ़ के काम भी कर सकती हैं और हर चीज़ को फ़ेस भी कर सकती हैं। Thank you so much.
Ji ji ji, women are the best. So with this, thank you so much. Good night, will see again.
Thank you.